नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप खांसी की समस्या से राहत पाने के लिए जो लहसुन होता है ना, उसका कैसे सेवन कर सकते हैं। लहसुन को प्राकृतिक एंटीबायोटिक भी कहा जाता है। इससे खाने का स्वाद बढ़ जाता है और भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर में व्यंजनों को एक अलग स्वाद देने के लिए तरह-तरह से लहसुन का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, स्वास्थ्यवर्धक और औषधि गुणों के कारण भोजन में लहसुन का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा लहसुन एंटीबायोटिक और एंटीवायरल लाभ भी प्रदान करता है, जो कि लहसुन को सर्दी और खांसी के लिए एक अद्भुत उपचार बना देती है। इससे ऊपरी श्वसन की गंभीरता भी कम हो जाती है। दोस्तों दोस्तों आप अच्छे लहसुन की पहचान कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। लहसुन की गठान जितनी अधिक मोटी होगी ना, वह उतनी ही अधिक उत्तम की कोटि का लहसुन होता है दोस्तों। इसके अलावा लहसुन को चबाने से मुंह में जलन होनी चाहिए। यदि चबाने से जलन नहीं हो रही है तो वह लहसुन अच्छा नहीं है, रोगों में उससे लाभ नहीं होगा दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा। ओके, तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि आप खांसी की समस्या से राहत पाने के लिए लहसुन का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बात करूंगी सामान्य खांसी के बारे में, आप कैसे उससे राहत पा सकते हैं। इसके लिए लहसुन की एक गांठ गीले कपड़े में लपेटकर सेक लीजिए, फिर छील कर खाइए दोस्तों। इससे आपकी सामान्य खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। वहीं दोस्तों, काली खांसी होने पर दो कली लहसुन की सेक कर पीस कर आधा चम्मच शहद में मिलाकर दो बार नित्य चाटने से हुपिंग कफ यानी कि काली खांसी में लाभ मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, आप पुरानी खांसी से परेशान हैं तो इसके लिए 50 ग्राम लहसुन को जलाकर उसे अच्छी तरह से पीस लीजिए। फिर इस भस्म की चौथाई चम्मच शहद में मिलाकर नित्य तीन बार चाटिए। इससे पुरानी से पुरानी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी आपकी।
तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।